प्रधानमंत्री narendra modi ने शनिवार यानी 30 दिसंबर को अयोध्या में महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डे, नई ट्रेनों और रेलवे स्टेशन सहित कई नए विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने लोगों से आग्रह किया कि वो 22 जनवरी को अयोध्या न आए। उन्होंने कहा कि आपने 550 साल से अधिक समय तक इंतजार किया है, कुछ और समय इंतजार करें। उनका कहना है कि हर किसी की इच्छा है कि वो 22 जनवरी के आयोजन का हिस्सा बनने के लिए जरूर अयोध्या आएं, लेकिन हर किसी का आना संभव नहीं है। इसलिए सभी राम भक्तों से मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी की एक बार विधिपूर्वक कार्यक्रम हो जाने के बाद अपनी सुविधा के अनुसार वो अयोध्या आएं और 22 जनवरी को यहां आने का मन न बनाएं। PM modi ने कहा कि इस भव्य आयोजन की तैयारियां सालों से चल रही हैं और इसमें कोई व्यवधान नहीं होना चाहिए। यहाँ भीड़ मत लगाइए क्योंकि मंदिर कहीं नहीं जा रहा है, ये सदियों तक रहेगा। प्रधानमंत्री ने बताया कि समारोह में कुछ ही लोगों को आमंत्रित किया गया है, इसलिए जिन लोगों को निमंत्रण दिया गया है बस वही अयोध्या आए। 23 तारीख के बाद यात्रा करना आसान हो जाएगा। इस मौके पर प्रधानमंत्री narendra modi ने लोगों से ये भी अपील की कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के मौके अपने घरों में श्री राम ज्योति जलाएं। उन्होंने कहा कि ये ऐतिहासिक क्षण भाग्य से ही हम सभी के जीवन में आया है। इस मौके पर सभी 140 करोड़ देशवासियों को 22 जनवरी को अपने घरों में श्री राम ज्योति जलाने का और दिवाली मनाने का मैं आग्रह करता हूं। इस दौरान PM modi ने अयोध्या वासियों से शहर को स्वच्छ बनाने का भी आग्रह किया। उन्होंने कहा कि अयोध्या को अब लाखों विजिटर्स की मेहमाननवाजी के लिए तैयार रहना चाहिए और यहाँ अनंत काल तक विजिटर्स आते रहेंगे। अयोध्या वासियों को अयोध्या को देश का सबसे स्वच्छ शहर बनाने की शपथ लेनी होगी। तो जैसा कि हमारे PM modi ने कहा कि 22 जनवरी को अपने घर में दीपक जलाना न भूलें। इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। आप इस विषय में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.